बच्चों, आपका इस भाग दो में स्वागत है। अभी हमने सुनीता का पाठ पहिया कुर्सी पढ़ा। अब देखते हैं आगे। सुनीता अमित की बात से सहमत नहीं होती है और वह कहती है कि मैं दूसरे बच्चों के जैसी ही हूँ तथा वो सारे काम जो दूसरे बच्चे कर सकते हैं मैं भी बखूबी कर सकती हूँ। अमित कहता है कि नहीं, हम दोनों सामान्य नहीं हैं, हम दोनों नॉर्मल बच्चे नहीं हैं। तुम पहिया कुर्सी पर चलती हो और मेरा कद यानी कि मेरी हाइट बहुत छोटी है, इसीलिए लोग हमें देखकर हंसते हैं। फिर लोग क्यों हमें सामान्य समझेंगे जब हम दोनों सामान्य नहीं हैं। ठीक है, सुनीता कहती है कि पहिया कुर्सी पर चलने पर उसका क्या दोष है, इसमें उसका क्या दोष है। लेकिन अमित सुनीता को अपनी कमियां बताता है, लेकिन सुनीता एक स्वाभिमानी लड़की है। वह कहती है कि नहीं, हम दोनों ही सामान्य हैं और एक दूसरे को जैसे और लोग दूसरा दूसरे लोग जीवन जीते हैं उसी प्रकार हम भी आत्मविश्वास के साथ अपना जीवन स्वयं जिएंगे। और बड़े आत्मविश्वास के साथ, मतलब बहुत कॉन्फिडेंस के साथ सुनीता और अमित अब अपने घर की तरफ बढ़ने लगते हैं, आगे निकलने लगते हैं। अभी भी लोग उन्हें देख रहे होते हैं, उन पर हंस रहे होते हैं, लेकिन सुनीता अब किसी की परवाह नहीं करती है और लोगों की बिल्कुल भी वो चिंता नहीं करती है। और अब सुनीता के पीछे फरीदा भी उसके साथ हो लेती है। बच्चों, हमें इस तरह के बच्चों के साथ कि या किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव या दयापूर्ण व्यवहार नहीं करना चाहिए। हमें इस तरह के लोगों के साथ सामान्य व्यवहार करना चाहिए, उनको भी अपनी तरह नॉर्मल समझते हुए सामान्य व्यवहार करना चाहिए। धन्यवाद बच्चों।